यहाँ पर हमें एक थ्री बाई थ्री साइज़ का मैट्रिक्स दे रखा है और उसका minimal polynomial given four options में से क्या होगा ये फाइंड आउट करना है। आप देख सकते हैं जो गिवन मैट्रिक्स है वो एक डायगोनल मैट्रिक्स है और डायगोनल मैट्रिक्स की डायगोनल एलिमेंट्स उसकी आइगन वैल्यूज़ हो जाएंगी, तो ए, ए और बी ये आइगन वैल्यूज़ होगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं ए की जो अल्जेब्राइक मल्टीप्लिसिटी है वो टू है और बी की अल्जेब्राइक मल्टीप्लिसिटी वन है। यहाँ पर अगर हमें ज्योमेट्रिक मल्टीप्लिस मल्टीप्लिस मल्टीप्लिसिटी मिल जाए तो हम डायरेक्ट minimal polynomial बता सकते हैं, लेकिन यहाँ पर हम कुछ सजेशंस को डिस्कार्ड कर सकते हैं। minimal polynomial और कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन के रूट सेम होते हैं। अगर मैं यहाँ से कैरेक्टरिस्टिक इक्वेशन लिखता हूँ तो x माइनस ए का whole square x minus b ये होगा, और आप यहाँ ऑप्शन सी में देख सकते हैं अगर इसको मैं minimal polynomial कंसिडर करता हूँ तो यहाँ पर b की मल्टीप्लिसिटी टू है जो कि पॉसिबल नहीं है। ऐसे ही ऑप्शन डी में भी दो ऑप्शंस आपके डिस्कार्ड हो गए हैं। सजेस्टेड ऑप्शंस ए और बी में से ही हमारा कोई ट्रू वन होगा। उसके लिए minimal polynomial की डेफिनेशन को रिकॉल कर लेते हैं। लीस्ट मोनिक पॉलिनोमियल ही जो मैट्रिक्स से सेटिस्फाई होता है वही हमारा minimal polynomial होगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि x minus a x minus b क्या ये पॉलिनोमियल मैट्रिक्स से सेटिस्फाई हो रहा है। इसको देखने के लिए आप यहाँ पर लिखेंगे a माइनस ए आई और इसका प्रोडक्ट लेंगे a माइनस बी आई से। A माइनस ए आई क्या हो जाएगा आपका होगा zero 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 और यहाँ पर b माइनस ए आ जाएगा। ठीक इसी तरह आप जब सेकेंड मैट्रिक्स लिखेंगे a minus b I, a minus b I, तो ये होगा a minus b zero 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 a minus b zero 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 zero. आप देख रहे हैं फर्स्ट रो आपकी ज़ीरो है तो हम मल्टीप्लाई में फर्स्ट रो ज़ीरो मिलेगी, सेकंड रो भी हमारी ज़ीरो है, ज़ीरो मिलेगी। थर्ड रो की बात करते हैं, यहाँ पर थर्ड एलिमेंट नॉन ज़ीरो है तो ये ज़ीरो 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 ये मैट्रिक्स सेटिस्फाई कर रहा है इसे, तो ये हमारा minimal polynomial होगा। अगर कहीं मैंने कैलकुलेशन में मिस्टेक कर दिया तो वो आप देख सकते हैं। मतलब प्रोसेसर यही है कि इस, इसको प्रोसीजर minimal polynomial फाइंड करने का वो यही है। ऑप्शन ए यहाँ पर ट्रू होगा।